के तहत देश भर में एक करोड़ चौदह लाख लाभार्थियों को घर दिए जा चुके हैं। मध्य प्रदेश में अब तक सत्रह लाख परिवारों को इस योजना से फायदा मिल चुका है। पीएम मोदी कार्यक्रम के दौरान वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ही गृह प्रवेशम में शामिल होंगे। इस आयोजन में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी शामिल होंगे। 20 नवंबर 2016 को प्रधानमंत्री AWAS YOJNA ग्रामीण शुरू की गई थी। योजना में लाभार्थियों को 100 फीसदी अनुदान राशि के रूप में एक लाख बीस हजार रुपए दिए जाते हैं। इसका 60 फीसदी हिस्सा केंद्र सरकार वहन करती है, जबकि 40 फीसदी राज्य।
पहले गरीब सरकार के पीछे दौड़ता था, सिफारिश के लिए ढूंढता था लोगों को। आज हमारी योजना ऐसी है कि सरकार को लोगों के पास जाना होता है, खोजना होता है और सुविधा देनी होती है। अब किसी की इच्छा के अनुसार लिस्ट में नाम न जोड़ा जा सकता है, न घटाया जा सकता है। चयन से लेकर के निर्माण तक।
है जो कि काफी अलग, क्योंकि वो एक कट्टर, अभी तक एक कट्टर इस्लामी जो विचारधारा है, क्योंकि इस्लाम में भी बहुत खबर आगा था बता पाएंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल निश्चित तौर पर काटजू साहब, एक बात जो आपने भारत की भूमिका की बात की, हालांकि ये सवाल मैं बाद में करना चाहता था, लेकिन अगर इसी बात को आगे बढ़ाएं तो अब हम निश्चित तौर पर चाहे इस वार्ता का परिणाम जो, जो भी हो, लेकिन निश्चित तौर पर यह उद्देश्य तो होगा ही कि जो भी दो विचारधाराएं हैं जिसकी चर्चा आप भी कर रहे हैं, हमारी रिपोर्ट में भी साफ झलक के आया कि एक मिडिल ग्राउंड पे पहुंचा जाए। हम ये मान के चलते हैं कि एक मिडिल ग्राउंड पे ये वार्ता पहुंचेगी, हम बड़े आशान्वित तरीके से मानते हैं इसको। तो अगर वो कोई मिडिल ग्राउंड होगा और वैसी स्थिति में तालिबान की भी भूमिका होगी निश्चित तौर पर गवर्नेंस में, हम ऐसा भी मान के चलते हैं, तब भारत की भूमिका, भारत की जो सहृदयता है, भारत की जो भूमिका है, उसका स्वरूप भी क्या बदलता हुआ देखते हैं?
देखिए, मेरा मानना है कि कोई भी सरकार अफगानिस्तान में आए, अब वो सरकार चाहेगी भारत से अच्छे रिश्ते रखें। अगर आप इतिहास पर नजर डालें,
उ, उस स्थिति में भी अगर जब तालिबान की भूमिका होती है बहुत महत्वपूर्ण।
हाँ, इसीलिए मैं इतिहास की ओर आपकी नजर डालता, एक, एक आधा मिनट से ज्यादा नहीं।
हम्म। जी जी।
हमारा।